किसी स्टूडेंट ने कमेंट करके मेरे को पूछा है कि सर अधिकतर सवालों में आपने tan theta का ही यूज़ क्यों किया है, साइन और कोस का क्यों नहीं किया। तो इस वीडियो में मैं आपका डाउट क्लियर कर दूंगा कि कब साइन थीटा का यूज़ करना, कब कोस थीटा और कब tan theta का यूज़ करना है। इस वीडियो को देखने के बाद मुझे विश्वास है कि आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। साइन थीटा बराबर लंब बटा कर्ण होते हैं, तो इसको समझने के लिए हम ये इसको आप ध्यान से समझना। LAL बटा KKA, ये एक सूत्र है लाल बटा कक्का। अब ये है साइन थीटा, तो साइन थीटा ये लिखा साइन थीटा, साइन थीटा बराबर लंब बटा कर्ण, अर्थात जब साइन थीटा का मान हम बोलेंगे तब लंब के नीचे इसको कर्ण को भी हम साथ में बोलेंगे। साइन के बाद में कोस, कोस थीटा बराबर आधार बटा कर्ण, और टेन थीटा, टेन थीटा बराबर लंब बटा आधार। अब हम लेंगे कोट थीटा, तो कोट थीटा बराबर जब लेंगे तो ये आधार ऊपर आ जाएगा, तो आधार बटा लंब ये होता है कोट थीटा। फिर सेक थीटा, तो सेक थीटा बराबर कर्ण बटा आधार होता है, और कोसेक थीटा, कोसेक थीटा बराबर कर्ण बटा लंब होता है। अब ये समकोण त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज में ये 90 डिग्री है और 90 डिग्री के सामने कर्ण होता है, और ये है अपना थीटा का मान। जब दो कोण हो तो वो आधार होता है, ठीक है, ये आधार हो गया और 90 डिग्री के जो पास में है वो हो गया लंब। तो यहाँ पे साइन थीटा बराबर लंब बटा कर्ण, तो इसको लिखा L बटा K, और कोस थीटा बराबर आधार बटा कर्ण होता है, तो कोस थीटा बराबर A बटा K लिख सकते हैं, A बटा K। और टेन थीटा बराबर लंब बटा आधार L बटा A, तो L बटा A। और कोट थीटा बराबर आधार बटा लंब, तो A बटा L, A बटा L। और सेक थीटा बराबर कर्ण बटा आधार, तो K बटा A। और कोसेक थीटा बराबर कर्ण बटा लंब, तो K बटा L इसको हम लिख सकते हैं। अब आते हैं मेन प्रॉब्लम पर कि हम साइन थीटा का यूज कब करते हैं, कोस थीटा का यूज कब करते हैं और टेन थीटा का यूज कब करते हैं। अब हम साइन थीटा को देखते हैं कि साइन थीटा बराबर लंब बटा कर्ण होता है। अब इसमें आपको या थीटा या लंब देगा, थीटा या कर्ण देगा, या लंब बटा कर्ण देगा। ये तीन चीजों में से आपको कोई भी दो चीजें देगा। लंब बटा कर्ण दे दिया तो आपको थीटा का मान निकालना है, और थीटा और कर्ण दे रखा तो आपको लंब का मान निकालना है, और थीटा और लंब का मान दे रखा तो आपको कर्ण ज्ञात करना है। अब हम इस चित्र में देखते हैं कि ये तो हो गया के, ये ए और ये एल। अब आपको मान लिया कि थीटा का मान आपको 30 डिग्री दे दिया, और कर्ण का मान आपको 15 मीटर दे दिया और आपको कहा कि इसका लंब ज्ञात कीजिए, अर्थात हमें लंब का मतलब ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो देखो आप, ये है कर्ण और ये है लंब, या कर्ण बटा लंब या लंब बटा कर्ण, दो चीजें। तो साइन थीटा में लंब बटा कर्ण इन दोनों में से एक बन रहा है, चाहे ये दे चाहे ये दे, लंब बटा कर्ण बन रहा है, तो इसका मतलब आपके साइन थीटा का प्रयोग होगा। अब हम next cos theta, cos theta बराबर आधार बटा कर्ण होता है। इसका मतलब यह है कि आपको आधार, कर्ण और थीटा का मान तीनों में से दो मान आपको देंगे। तो इसको हम समझने के लिए आपको आधार का मान दे दिया, मान लिया आपको 15 मीटर दे दिया और आपको कहा कि इसका कर्ण ज्ञात कीजिए या आपको ये तिरछी ऊंचाई ज्ञात कीजिए। जब आपको आधार दे रखा है और कर्ण ज्ञात करना या कर्ण दे रखा है और आधार ज्ञात करना, तो इस कंडीशन में आपके कोस थीटा का प्रयोग होगा। नेक्स्ट लेते हैं हम टेन थीटा। तो टेन थीटा में लंब बटा आधार होता है, ठीक है। तो इसमें आपको या तो लंब का मान देगा या आधार का मान देगा, दोनों में से एक मान देगा और एक थीटा का मान देगा। तो जब आपको मान लिया आपको लंब का मान 10 मीटर दे दिया और आपको कहा कि इसके आधार ज्ञात कीजिए, तो इस कंडीशन में आपके टेन थीटा का प्रयोग होगा। क्यों? क्योंकि लंब बटा आधार टेन थीटा होता है। और अगर आपको ये 10 मीटर यहां दे दिया और आपको कहा कि लंब ज्ञात कीजिए, तो इस कंडीशन में भी आपके टेन थीटा का यूज होता है। इस वीडियो को देखने के बाद आपको समझ में आ गया होगा कि कब साइन थीटा का यूज करते हैं, कब कोस थीटा का और कब टेन थीटा का। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।